अगला क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आजकल कई लोग बता रहे हैं 12 पीस of marketing, 15 piece of marketing, 25 piece of marketing, पर लॉजिकली 4 पीस of marketing गए गए थे, अब इतने सारे पीस बन गए हैं, किस तरीके से हम याद करें, किस तरीके से उस चीज़ को समझें। देखो आजकल क्या हो गया है, सबके सब राइटर बन गए हैं, डिजिटल एरा आ गई है, सबके सब गुरुज बन गए हैं, तो सब अपने अपने कुछ नए कंसेप्ट निकालना चाहते हैं जिसके चक्कर में उनको जाना जाए, तो उसके चक्कर में वो कुछ भी डालते रहते हैं। मेरे हिसाब से 7 पीस में सब कुछ आता है। 4 पीस ठीक है, पर 7 पीस के अंदर सब कुछ आता है। सर्विस इंडस्ट्री भी आती है, प्रोडक्ट इंडस्ट्री भी आती है। तो मेरे हिसाब से 7 पीस से ज्यादा पीस की जरूरत नहीं है अभी के टाइम पे। कल को अगर कुछ आएगा तो मैं जरूर बताऊंगा कि भाई इससे ज्यादा आप ले सकते हो, पर 7 पीस के अंदर सब कुछ आता है। Product, price, place, promotion, physical evidence, मतलब आपकी लोकेशन कैसी है, प्रोसेस आपका किस तरीके का प्रोसेस है, और आपके पीपल मतलब जो भी आपका स्टाफ है वो किस तरीके से सर्विसेज दे रहा है। तो लास्ट के जो 3 पीस है ये सर्विस इंडस्ट्री के लिए होते हैं, प्रोडक्ट, प्राइस, प्लेस, प्रमोशन ये प्रोडक्ट इंडस्ट्री के लिए होते हैं। पर आजकल जो प्रोडक्ट इंडस्ट्री है वो भी सर्विस देने लग गई है एक तरीके से। बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट वाली कंपनीज है जो अपने इंटीरियर के ऊपर काम करती है, जो अपने स्टाफ के ऊपर काम करती है, जो अपने प्रोसेसेस के ऊपर काम करती है। तो 7 पीस के अंदर सब कुछ आता है। 7 पीस सबसे अच्छा है। अगर डिटेल में वीडियो देखनी है Intellectual Indies पे जाके आप चेक कर सकते हो।